नमस्कार विदियासी मित्रो धोरन आठ विशे हिंदीनी अंदर आजे आपड़े पणिये छे पाठ बिजो कच्छ की सेर हरेश तो लक्या कच्छ नी सेर सेर एटले कच्छ ने जोवू जानू फरवू कच्छ दर्शन हरेश तोड़किया छे कच्छ विशे लखे जे तो हैक प्रकार नो यात्रा वूँच छे इस सेकाई में अपनी संस्कूती का आदर अपनी विरासत का संस्करण देस प्रेम आधी मुल्यों को विख्षित किया गया है यहां आपकी रेचना कछी यात्रा का भावानू वाद प्रस्तू थे याने यात्रा रूत छे यात्रा नू वर्णन रूत याने वर्णन तमें जोई सको जो अलग-अलग कछना जे सरस्मजाना चीत्र जे बताई वाजे अवे कछ विशे आनी अंदर पाठनी अंदर विशाल भारत में अनेक दर्शनी प्रांत है सबका आपना महत्व एवं संदर्य है गुजरात उनमेश एक अनूठा राज्य है गुजरात का एक विशिष्ट जीला है कछ जो गुजरात का आत्यंत रमनी प्रदेश है यात्रीयों के लिए कछ आकर्शन का केंद्र है इसका पोराणीक महत्व भी कम नही अनेक दर्शनी स्थानों के वेवितिय के काराणी से म्युजियम संग्राहलाई कह सकते है मतलब विशाल जे भारत छे एनी अन्दर अनेक चोवाला एक स्थडो है अने पोत-पोतानु एमा संदर्य पन छे गुजरात एमा एक अनोखु राजिय अने एनु पोराणीक महत्व पन छे अनेक दर्शनी स्थानों ना वेवितियने कार्णे एने म्युजियम एतले संग्राहलाई पन कही शकाई छे तेर बाद बिजो फक्रो जोए कच्मे प्रवेस करते ही आमें रेगिस्तान के दो भाग देखने को मिलते है एक छोटा रेगि जेसा कोई लक्षन नहीं दिखाई देता रेत कहीं नजर नहीं आती अतो यह अनुठा रेगिस्तान है सरस्मजानी वाद केरी के कच्मा आपड़े प्रवेस करतानी साथ है रेगिस्तान एटले रण प्रदेश जोवा मड़े जे अवे रण प्रदेश छे बे प्रकार्मों छोटा रेगिस्तान याने नानकडू रण प्रदेश अने बिजु बडा रेगिस्तान एटले मोटू रण प्रदेश आ बे रेगिस्तान एटले बे रण प्रदेश नी अंदर कोई लक्षन जोवा नथी मड़ता अने आया रेती पन क्याई जोवा मड़ती नथी एटला प्रग प्रकार नुरेगिस्तान एटले रण प्रदेश के वामा आवे जे। तामें आतुनिक ताके दर्शन होते हैं। तामें आतुनिक तामें आतुनिक ताना दर्शन होते हैं। गांधी दाम आधिपूर तथा गोपालपूरी उध्योगे के कारण विक्सितुरी दिखाई देते हैं। गांधी पूर में गांधी स्मूती तथा पासी कंडला बंदरगा का बड़ा महत्व है। कंडला का विकास यहां की प्रजा के लिए महत्व पूर्ण है। अवे सामख्याड थी पस्चिम तरब जो जाये तो बचावावे जे। अने ये मोटु गां जे। त्यां थी गांधी दाम चे अउध्योगी कारखाऊनू सहर जे। आयां सिंधी प्रजा चे पाकिस्तान थी आवी अने स्थाई थाई। गांधी दाम आदिपूर अने गोपाल पूरी उध्योगोना कारणे विक्सित थ्या जे। आदिपूरी नी अंदर गांधी स्मृती है तथा येनी बाजू माज छे कंडला बंदरगा। येनू पण खुबज महत्व जे। कंडला नो विकास छे आईनी प्रजा माटे महत्व पूर्णा जे। कंडला से दक्सिन की और भद्रेश्वर अति प्राचिन जेन यात्रादाम है। संगे मर्मर से बना पच्ची सो वर्ष पुराना जिनालाई भुकम में खंडितुआ। उसके पुन निर्मार का कारिय जोरों से चल रहा है। इसे आदुनिकता का स्पर्स मिला है। मुंद्रा सहर तवसिल मुख्यालाई भी है। यहां अनेक उध्योगे के कारण विकास की दिशा खुली है। समुद्र के किनारे बंदरगार विक्सित हुआ है। यहां कुछ प्राचीन हिमारते है। समुद्र के किनारे तरती यात्रा करते हुए हम मान्डवी पहुचे। मान्डवी अती सुंदर बंदरगाह है। बड़ा प्राचीन नगर है। यहां सहर राजा के महल पवंचक्यों तथा समुद्र तट के कारण अधिक दर्शनी बना है। यहां VRTI ग्राम्य संस्ता है, बहतर जिनाले है, पासी बिदड़ा गाउं में आंतराष्टी अस्पताल है। मानवी से आगे चलते डुम्रा, कोठीरा, सुद्री और जखो, मत्व, पुन गाउं है। जेनों का प्राधानिय यहां नजर आता है। नल्या सहल तवसिल का केंद्र है। यहां वायू सेना का मुख्य अडा है। तो अवे 25 वर्ष छे पूराणू जिन्ना लई छे, इपुकम मा खंडित थाई क्यू, यहां पुन निर्माण करवानू कारिय छे, यहां खुबज व्यवस्तितरी ते चाल ले जे। अने आधिक तानू, आधुनिक तानू स्पर्स मेलो जे। तो मुंद्रा सेयर छे ही, तैसी लेले तालू कानू मुख्या लई जे। अने आयां छे, खुबज घणा बधा उधियोगो छे, अने यहां विकास नी दिशा छे ही, खुविली जे। समुद्र ना कीनारे सेय मोटू बंदर गाह छे, तो बंदर गाह नी अंदर आपड़े तटी यात्रा करी, समुद्र नी यात्रा करी एटले आपड़े मांडवी पहुची छे, मांडवी नी अंदर सुन्दर छे बंदर गाह छे, प्राची नगर छे, अयां राजा ना मेहलो पवन्चकियो समुद्र काठाना विस्तार नो खुबज नजारो जोवा मले छे अने दर्शनी छे पच्छी अईयां VRTI ग्राम्य संस्तानू बहु खुबज मोटू जीना ले छे अने येनी बाजुनी अंदर बिदडा गाउनी अंदर आंतराष्टी अस्पताल छे एटले मोट ये महत्व पूर्णा गाम जे जेनोनू प्राध्यान ये अईयां नजर आवे जे नडिया छे इपहसी लेटले तालुकानू केंदर जे अने अईयां वायू सेनानू मुखिय अडो जे अटले वायू सेनानू मुखिय केंदर जे नलिया से एक गंटे की यात्रा करने के बाद नारायन सरोवर अती प्राचिन पोवराणिक धार्मिक स्थान आता है नडिया थी एक कलाकनी यात्रा करता नारायन सरोवर से खुबज प्राचिन पोवराणिक अने धार्मिक स्थान छे इस स्थान को रामायन कालका माना जाता ह यहां कोटेश्वर नामक दर्सनी अमणदिर है, आ स्थानने रामायन वकतनू मानवा मावेचे, यहां से रावण गुजरा था, ज्याती रावण छेंगी, प्राचिन समईमा निक एव तो, यहां पुरे भारत का प्राचिन स्थान माना जाता है, शुरियोदई और सुर्यास् यहां का बड़ा आकर्शन छे। यह खुबज प्राचीन स्थान छे मानवामावे से सूर्योध Pot नएने शूरियास्त छे और खुबज मोटुँ दर्शन नू केंद्र छे और आकर्शन Cameron पन छे। त्यार पजी नारायन सरोर से आगे की यात्रा में लगपत आता है। त्यार पजी नारायन सरोर से आगे की यात्रा में लगपत आता है। त्यार पजी नारायन सरोर से आगे की यात्रा में लगपत आता है। माताना मढ नामनू सरस्मजानू मोटु धार्मिक स्थान छे जियां नवरात्री ना परव उपर लोको पग पाड़ा चाली ने आवे छे। श्रद्दा भाव से दर्शनार्थे आते है। आगे नखत्राना प्राकृतिक नज्यारो का केंद्र बना है। नखत्राना छे ये प्राकृतिक नज्यारोनू केंद्र जे। रास्ते में चक्स पुरेश्वर मंदीर बाड़ाई जे से मनोहारी प्राचिन स्थान है। अब कच का मुख्य केंद्र भूज आते ही उसके वैभोका परिचे होता है। कच्छनू जे मुख्य केंद्र जे छे इपूज जे। त्यां आईना महल, प्राग महल, टावर, स्वामिनाराण मंदीर, हिलगालडर, अमिर्श ताला, भुजिया पहाड, लोक संग्रहालै, विश्वविद्यालै आधिके दर्शन करके हम आनंद ले सकते। कच्छनू जे मुख्य केंद्र जे छे भूज छे, त्यां भूजिनी अंदर आईना महल छे, प्राग महल छे, ट्वावर छे, स्वामिनाराण मंदीर छे, हिलगार्डन छे, अमिर्श तड़ाव छे, भूजियो पहाड छे, लोक संग्रहालै छे, विश्वविद्यालै छे, चेनू बधानों दर्शन करी अने आपने आनननों लावो लई शक्ये छे, संग्रहालै छे, शन्दो जार रेक के भूचालने इसे खंडित किया तो लोगोंने उसे नए रूप में पुन्ना निर्मान करके और सुन्दर सहर बना दिया, ब्याजार रेक ना भूंकप आउता आखंडित थाई गो, पड़ी तुटी फुटी गये लूतु, तो लोकोय फरी थी येने व्यवस्थित रिते पुन्ना निर्मान करी येने नवू, जेवू, सुन्दर जेवू, बनावी लितु जे, पुझ से उतर दिशा की ओर, खावडा में काला डूंगर है, पुझ नी उतर दिशाथे आगडवदिये, तो खावडा करी ने आवेतियां कालो डूंगर छे, पहाड पर चड़कर रेगिस्थान की जाकी करना एक अनुठा अनुभव है, पहाड उपर चड़ी येने रेगिस्थान एटले रण प्रदेशन अनुभव करवो, एपन एक अनुठो अ आते है, आखा देश अने दुनिया माथी लोको अईया आवे से, सफेद रेगिस्थान को देखना एक अनन्दाई घटना है, सफेद रण जे आपड़े कईये से, ये सफेद रण छे ये आख कचनी अंदर आइवो, एईया खुबज मोटो मेडो पराई से, अने देश अने सरस मजानों मानसों छे, आनननों लावो करवा माटे, रण प्रदेश जोवा माटे, आवे से, अने तेने सफेद रण केवाई से, अईया मेडो पराई से, मोटी कच्सानी अंदर मानसों, आवे से, पुच से अंजार भी जाया जाता है, आगे बढ़ते हुए, सुरुजन सस यहां की प्रजा की हस्तकला का परिचय होता है, जेसल तोरर की समूती में मंदिर बना है, जो एती आशिक स्थान है, यहां से आदिपूर तथा गांधी दाम जा सकते है, सुरजबारी नामक स्थान से अमारी कचियाता पून वोती, अवे बुच्थी अंजार पन जवाई है अने सुरुजन नामनी जे संस्था जे एनी अस्तकला छे एही खुब जानी तुझे, त्यार पची जेसल तोरर नी समूती एटले एनी याद मा पन अंजार नी अंदर मंदिर बनावा में आशिक स्थान जे, पच्छी अहीं थी आदिपूर अने गांधी दाम पन जै सकाई छेले लास्ट मा आपने जोवा जाए, तो सुरजबारी नामक स्थान से हमारी कच यात्रा पूर्णा होती है, सुरजबारी नामना स्थान थे आपनी कच नी यात्रा छेई, पूर्ण थाई से, जो अविस्मर्णी स्मूतिया छोड जाती है, जे खुब ज स्मूतिया एटले यादगीरी मुकी जाई छे कहां जाता है कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा कच गुजरात का गवरव है और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मोसम में दर्शनी एवं आकर्शन का केंद्र है अपने भारमवार एड़ोटाईनी अंदर ने गणी बदिक केहेव तो मा जोई छे के कच नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा अपने लोगों ना माटे मोसमनू अने दर्शनी एवं आकर्शननू केंद्र है तो सरस मजानू कच चे जोवाल लायक चे यात्रा करवाल लायक चे प्रवास करवाल लायक चे आपने छेले ना सब्द पन थोड़ाक जोई लें अनूठा याने अनोखा विशिष्ट रेगिस्तान याने मरुभूमी रणप्रदेश जिर्णोद्वार याने पुनन निर्मान नया बनाना मजार याने दर्गा गुरुद्वारा याने सिखो का धान्मिक स्थल अने भुचाल याने भुकम तो दोस्तो आपणे जे पात छे कच की सेर ये कच विशेनो पात छेई पूर्ण कईरो तमे आ पात ने वारमवार वीडियो ने व्यवस्तेत रिते जोजो अन्ने सारी रिते अभियाज कर जो थेंक्यू वेरी मच आप बदानो खुब आभार